नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे janmashtami पर राशि के अनुसार करें कृष्ण जी की पूजा, रातों रात खुलेगी बंद किस्मत। दोस्तों, अपनी राशि के अनुसार श्रृंगार, भोग, मंत्र आदि करके आप कृष्ण जी को प्रसन्न कर अपनी मनोकामना पूरी कर सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, janmashtami का त्यौहार भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु ने कृष्ण के रूप में अपना आठवां अवतार लिया था। अगर आप इस दिन अपनी राशि के अनुसार कृष्ण जी की पूजा करेंगे तो आपको उत्तम फल की प्राप्ति होगी, आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो आइए जानते हैं कि janmashtami में आपको अपनी राशि के अनुसार कृष्ण जी की पूजा कैसे करनी है। अपनी राशि के अनुसार कृष्ण जी का भोग, श्रृंगार एवं मंत्र क्या है। मेष राशि। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण को गाय बहुत प्रिय है। आपके लिए इस दिन गाय को मीठा पदार्थ खिलाना बहुत ही शुभ रहेगा और कृष्ण जी का श्रृंगार आप सिंदूरी रंग से करें और गुड़ का भोग लगाएं। साथ ही आपको कृष्ण जी की पूजा करते समय ओम कमलनाथाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए श्री कृष्ण को दूध से बनी चीजें प्रसाद के रूप में चढ़ाना लाभप्रद होगा और श्री कृष्ण जी का श्रृंगार सफेद वस्त्र और पुष्प से करें। साथ ही आपको पूजा के दौरान ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना बहुत ही शुभ होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों को janmashtami के दिन गाय को हरी घास खिलाना अति शुभ होगा और कृष्ण जी को उनका प्रिय माखन मिश्री का भोग लगाएं और हरे वस्त्र से कृष्ण जी का श्रृंगार करें। साथ ही आपको पूजा के दौरान ओम गोविंदाय नमः मंत्र का जाप करना है। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों को janmashtami के दिन आटे में मिश्री मिलाकर भोग लगाना है और गुलाबी रंग के वस्त्र से कृष्ण जी का श्रृंगार करना है और पूजा के समय ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का जाप करना है। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों को कृष्ण जी को गुड़ का भोग लगाना लाभप्रद होगा और महरून रंग के वस्त्र से भगवान श्री कृष्ण का श्रृंगार करें और पूजा के दौरान आपको ओम क्लीं जगद्धराय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों को Krishna Janmashtami के दिन गाय को रोटी खिलाना चाहिए और कृष्ण जी को केसर वाला दूध का भोग लगाना अत्यंत शुभ होगा।
आपको हरे रंग से कृष्ण जी का श्रृंगार करना है। साथ ही पूजा के समय ओम पीतम्बराय नमः मंत्र का जाप करना है। तुला राशि। तुला राशि के जातकों को जन्माष्टमी के दिन कृष्ण जी को फलों का भोग लगाना फायदेमंद साबित होगा और आपको भगवान कृष्ण को सफ़ेद वस्त्र से श्रृंगार करना है। साथ ही माखन मिश्री का भोग लगाएं और पूजा के दौरान ओम श्री उपेंद्राय अच्युताय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों को जन्माष्टमी के दिन कृष्ण भगवान को केसरिया चावल का भोग लगाना उत्तम रहेगा और सिंदूरी रंग के वस्त्र से भगवान श्री कृष्ण का श्रृंगार करें और पूजा के दौरान ओम श्री वत्सलाय नमः मंत्र का जाप करें। धनु राशि। धनु राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण को हलवे का भोग लगाना चाहिए और पीले रंग के वस्त्र से भगवान श्री कृष्ण का श्रृंगार करें। साथ ही पीली मिठाई का भोग लगाएं और पूजा के दौरान आपको ओम श्री कृष्णाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि के जातकों को कृष्ण भगवान को चने की दाल का भोग लगाना चाहिए और नीले या आसमानी रंग का श्रृंगार करना चाहिए और पूजा के दौरान ओम नारायणाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों को जन्माष्टमी के दिन जौ के आटे से बनी हुई रोटी गाय को खिलानी चाहिए और कृष्ण जी को हलवा पूड़ी का भोग लगाना चाहिए। नीले रंग के वस्त्र से भगवान श्री कृष्ण का श्रृंगार करें और पूजा के दौरान आपको ओम लीला धराय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि के जातकों को श्री कृष्ण जी को पीले वस्त्र से सजाना चाहिए और केले और लड्डू का भोग लगाना लाभकारी होगा और पूजा के दौरान ओम देवकी नंदनाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए।
तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।